हलो एवरेवन दिस इस नीशा गुक्ता और आज का वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट थी प्लीज मेरी चैनल को सब्स्राइब करें लाइक करें और शेयर करें तो शुरू करते हैं आज का वीडियो और आज का जो कंसेप्ट है वो है speak, talk, tell, say, chat and whisper ये इतने सारे शब्द है और मीनिंग एक है कहना, बताना, बात करना तो किसको कहां यूज करते हैं आज हम देखेंगे पहला ये speak, speak याने बोलना, loudly जब हम बोलते हैं that time we use speak next is talk, जब हम बात करते हैं किसी से, याने मैं किसी सामने किसी से बात कर रही हूँ, उस समय मैं talk कर रही हूँ या मैं एक से अधिक लोगों से बातचित कर रही हूँ, तो भी talk होगा, इसको बोलते हैं बातचीद फिर है tell, यह बहुत confuse करता है एक tell और say, कहां पर tell का use, कहां पर say का use, तो tell का use कहां करते हैं, tell का मतलब होता है कहना, लेकिन इसके साथ होता है someone या something, यानि कि tell के साथ हमेशा object आता ही है, tell me something, I want to tell you something, तो जो यहां पर you आया है, that is object, यानि हमको किसी से कुछ बोलना है, that time we use tell, लेकिन जो say होता है, इसका मतलब भी कहना ही होता है, लेकिन इसको बिना natural तरीके से मुझे कुछ कहना है, I want to say, say के साथ object नहीं आता है, फिर आता है check, जी हां, check, जब हम किसी से physically, बिना किसी उद्देश के बात करते हैं, that is called check, जब हम gossip करते हैं, that is called check, तो check का मतलब होता है, बिना किसी उद्देश के बाते करना, फिर है whisper, जी हां, whisper यानि किसी के कान में धीरे से कुछ बोलना, जब हम किसी के कान में धीरे से कुछ बोलते हैं, that is called whisper, तो आशा करती हूं कि आपको ये concept clear हुए होंगे, thank you.